बरुष तालुका के सिद्पोन करगट गाउं के पास गुजरता रेलवे अंडर ब्रीज भारी बारिश के करणपुरी तरीके से पानी में घरकाउ हो चुका है बारी बारिश के करण यहाँ पर 10-15 फिट पानी भर चुका है तंतर द्वारा इस बात की कामगिरी नहीं करते हुए रेलवे अंडर ब्रीज स्विंग पूल में तब्दिल हुआ था ग्रामय मार्ग में आया हुआ रेलवे फाटक को बंद किया गया है फिलाल अंडर ब्रीज में बारिश के पानी भर जाते हुए यह ब्रीज के कारण गाउं के लोगों को हाईवे पर जाने के लिए भारी दिक्कते परेशाने भुगदनी पड़ रही है तीस फुट की लंबाई धारित वैसे अंडर ब्रीज पर बीना लाइट के अंधेरा भी चा चुका है जा सीथपोन काओ के इसमाईल भाई बंदला द्वारा रिलवे तंदर को इस बात की शिकायत की गई है लेकिन अभी तक कोई भी पाने निकाल की समस्या का हल नहीं करते हुए गाउलोगों को परेशान होना पड रहा है अट्याने 15 दिवस्ची आ गर्णा लाइट निचे लगभग गर्णा सामो पाणी हटो आने पाणी न अंदर कोई पान वस्टू रती जरी सकता ना अटा क्या आवी सकता ना अटा शदें तर भेवार बानूटो मात्रा ने मात्रा आ गर्णा लोगों सोबाना गाठ्या जेऊँछे अना अंदर कोई लाइटनी शूभडिया नटी कोई पर जादनी शूरीटा मतलगे चे नेटी अने अना अंदर ने राटना वा परशाठ्टों मारस ने बीक लागे पोजिस्टन देचे इतले हिया गर्णा लोगों मलेके चरचरीट मनी गेलूँछे अना अना मात्रे कोई पर शाभरतू नटी अने पबलीक ने अतनी मोडी आवाज़ानी तखलीप परच अने पबलीक मलेके MDR पाचा जाईट आफाइट द्यावर पाचा जाईट अना देरीट लोग अने वहले देरीट नम मुश्केली परचे